हेलो, कैसे हैं आप सभी? क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और अपने सेहत का ख्याल रख रहे होंगे। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं अभी टीजीटी पीजीटी, हम लोग के जो भी एग्जामिनेशंस होते हैं COMPUTER SCIENCE के, उस सिलेबस को कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं from zero to high level, from zero to high level, ताकि आपके एग्जामिनेशन जो कि जो भी आपके एग्जामिनेशंस हो, जैसे केंद्रीय विद्यालय, आर्मी पब्लिक स्कूल के, या फिर आपके एग्जामिनेशन हो जाते हैं नवोदय विद्यालय के, या फिर कोई भी टीजीटी या पीजीटी लेवल के स्टेट एग्जामिनेशन हो जाते हैं, जैसे कि एसटीईटी, या फिर आपका हो जाता है बिहार का एग्जाम हो जाता है एसटीईटी, या फिर आपका एग्जामिनेशन हो जाता है दिल्ली सबऑर्डिनेट वाला, ठीक है। ये सब इम्पोर्टेंट हो जाते हैं आपके एग्जामिनेशंस के लिए, इसीलिए मैं इसको एक जीरो से हायर लेवल आपको पढ़ाना चाह रहा हूँ, जिसमें कि हम लोगों ने जीरो से हमारा जो बेसिक है वहाँ से लेकर हम लोग हायर कॉन्सेप्ट तक जाएंगे, ताकि आपके हर एक क्वेश्चन सॉल्व हो पाए और एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन है वो भी आप आसानी से सॉल्व कर पाए, ठीक है। हम लोग जो एग्जामिनेशन का लेवल है उससे एक आगे ही चल रहे हैं, ताकि आपको अगर कहीं कठिन भी क्वेश्चन मिल जाए तो आप लोग उसको आसानी से कर लोगे, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने डिजिटल, DIGITAL ELECTRONICS का पहला क्लास पढ़ लिया, आज हम लोग सेकंड क्लास में हैं। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ पहला वीडियो देखिए, फिर सेकंड वीडियो देखिए, ठीक है। थैंक यू सो मच हमसे जुड़ने के लिए, बहुत ही अच्छा लगता है आपके, अ, प्रोत्साहन से हम लोग और भी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा जो है मटेरियल लाया जा सके, ताकि आपको कहीं भी भटकना नहीं पड़े। ऑलराइट, तो चलिए अपना क्लास चालू करते हैं। तो हम लोगों ने पिछले क्लास में बेसिक गेट्स और बेसिक गेट्स और उसके, अ, डिफरेंट, अ, जो होते हैं एंड और नॉट को पढ़ा था। यहाँ से हम लोगों ने डेड्यूस किया था क्या क्या अपने यूनिवर्सल गेट नैंड और नॉर को, और उसके बाद हम लोगों ने दो और गेट पढ़ा था, एक तो एक्सक्लूसिव और गेट पढ़ा था और एक पढ़ा था हम लोगों ने क्या एक्सक्लूसिव नॉर गेट, आपको याद होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो यूनिवर्सल गेट क्या है, यूनिवर्सल गेट है नैंड और नॉर। क्या क्या नैंड और नॉर मेरा क्या है, यूनिवर्सल गेट है। इसको यूनिवर्सल गेट क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ से हम लोग कोई भी डिजिटल सर्किट क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं without using any other gate. क्या मतलब हुआ, अगर हम लोग को नैंड या नॉर दे दिया जाए, नैंड या नॉर दे दिया जाए और हम लोग को कोई भी डिजिटल सर्किट बनाने बोले तो बोलेंगे कोई दिक्कत नहीं, ओके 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 भैया बना देंगे, कुछ और चीज़ का ज़रूरत नहीं है हमको, ठीक है। इसका मतलब यही हुआ, ठीक है, बॉस है, यूनिवर्सल बॉस है, ठीक है। ऑलराइट, आगे चले, ठीक है।
अब देखो, तो अगर यूनिवर्सल बॉस है नैंड और नॉर, तो उसको यूज करके हम लोग कैसे बना सकते हैं डिफरेंट गेट्स। देखो नैंड का कैसे गेट हो सकता था, नैंड हुआ था क्या, नॉट और एंड से मिलके, तो हम लोग का ये हो गया एंड, और इसमें एक हम लोगों ने लगाया गोला, ये हो गया मेरा नैंड। नॉर क्या था भैया, नॉर क्या था बोलो ना, नॉर था नॉट और और, तो नॉर और कैसे बनता है, ऐसे बनता है और, ठीक है, और इसमें हम लोगों ने लगा दिया नॉट, तो ये हमारा नैंड और नॉर गेट था। इसके ट्रूथ टेबल को भी आप लोगों ने जाना था, ट्रूथ टेबल को भी आप लोगों ने जाना था, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से हम लोग कैसे और सारे डिजिटल गेट्स निकाल सकते हैं, जैसे कि हमारा बेसिक एंड और नॉट, उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। देखो ये मेरा और है, ये मेरा और है, क्या है बोलो, ये मेरा क्या है, नैंड गेट है, और ये मेरा क्या है, नॉर। तो ये देखो नैंड को यूज करके हम लोग नॉट बना रहे हैं और नॉर को यूज करके हम लोग क्या बना रहे हैं, नॉट बना रहे हैं। तो नॉट में एक ही इनपुट होता है, एक इनपुट डाला हम लोगों ने, यहाँ पर सिंपली मेरा ए नॉट आ ही जाएगा क्योंकि दूसरा इनपुट नहीं है, तो हम लोग को दिमाग नहीं लगाना। उसी तरह नॉर में भी ए डाला, ए नॉट आ गया, that is a complement आ गया, ए डैश आ गया। तो हम लोग का, हम लोग को क्या यहाँ पे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ा क्योंकि यहाँ पे एक ही इनपुट था, हम लोग का इजीली आ गया, ठीक है। अब देखो दिमाग कहाँ लगाना पड़ेगा, जहाँ पे मेरा दो इनपुट है। समझो अगर हम लोग क्या, ये तो क्या है मेरा एंड है, क्या है मेरा ये एंड है, ये पार्ट एंड है, और ये वाला क्या है और है। तो यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं नैंड और यहाँ पे यूज कर रहे हैं क्या नॉर, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, एंड पहले दिमाग में आया, अरे अरे एंड में दो इनपुट था ए डॉट बी, तो ये मेरा आना चाहिए आउटपुट। कैसे आएगा, अगर हम लोग ए बी एक नैंड में देते हैं, ठीक है, यहाँ पर मेरा क्या आया ए बी का कॉम्प्लीमेंट। अगर हम, मैंने आपको क्या बताया था, अगर मेरा ए डैश उसका फिर से ए डैश ले लियो तो मेरा आंसर क्या आ जाता है ए। तो हम लोग को दिमाग में आया अरे A B A dot B dash है, तो अगर एक डैश और दे दे तो मेरा ए बी आंसर आ जाएगा। तो हम लोगों ने एक और क्या लगा लिया, नैंड गेट लगा लिया, और नैंड गेट को यहाँ पर लगा तो एक और डैश आएगा यहाँ पर, और इसके बाद मेरा रिजल्ट क्या आ जाएगा, जो अंदर में था ए बी। समझ में आया? ऑलराइट, कोई दिक्कत नहीं। चलिए ये समझ में आ गया। अब चलिए नैंड नॉर यूज करके कैसे बनाएंगे, नॉर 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 नॉर।
नॉर यूज करके हम लोग कैसे बनाएँगे एंड गेट। एंड का लॉजिक क्या है, ए बी होना चाहिए। मेरा ए आया यहाँ पे नॉर में, ए आया यहाँ पे नॉर में। अगर ए डैश यहाँ पर है, बी डैश यहाँ पर है, तो हमको क्या बनाना है, ए बी। समझो अगर और मेरा रहता तो ए डैश बी डैश ऐसे आंसर आता। यहाँ पे नॉट लगा हुआ है तो यहाँ पे मेरा आ गया एक और डैश। डी मॉर्गन से अगर आप लोग करते हो तो A dash A dash dot B dash B dash, तो मेरा क्या आ जाएगा, A B A dot B. De Morgan theorem आप लोग जानते हैं। नंबर सिस्टम अलजेब्रिक जब फंक्शन पढ़ाया जाता है तो वहाँ पे नंबर सिस्टम पढ़ाया जाता है, तो वहाँ पे अगर हम लोग मिनिमाइज करते हैं अपने अलजेब्रिक फंक्शन को, वहाँ पे डी मॉर्गन्स होता है। तो मैं आपको अगर नहीं पता है तो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। दो थ्योरम होते हैं, एक तो होता है अगर ए डैश बी हो, ऐसे दिया हो, तो आप लोग इस, इस एंड को और में पहले बदलो, ए का डैश लो, बी का डैश लो। अगर इसी तरह अगर ए प्लस बी डैश निकालना हो आपको कॉम्प्लीमेंट, तो पहले एंड को नॉट करो, सॉरी एंड को ये क्या है और है ना, और को एंड करो, sorry A dash B dash, ये आपका हो गया आंसर। ठीक है, ये मेरा पहला थ्योरम, ये दूसरा थ्योरम आपको समझ में आया होगा। आप लोग एक बार ध्यान से देख लो, ठीक है, देख लिया, सही है, कोई दिक्कत नहीं। और आगे चले, ओके। अब चलो और गेट बनाते हैं यूजिंग the NAND और नॉर। तो और गेट में मेरा लॉजिक समझ में आया, अरे ए प्लस बी होता है, ए प्लस बी कैसे लाएँगे, दिमाग लगाते हैं एंड को यूज कर, नैंड को यूज करके। तो ये मेरा नैंड है, ये आया ए डैश, ये आया बी डैश, कॉम्प्लीमेंट या डैश एक ही चीज़ है। और यहाँ पे, यहाँ तक मेरा क्या आंसर आया, यहाँ पे आया A dash plus B complement, A complement B complement, and होगा, ये होगा क्या, नो नो नो, बताओ ना, ये तो यहाँ पे होगा नहीं, तो क्या होगा, यहाँ पे होगा एंड, that is dot. याद रखो डॉट क्या है, एंड प्लस क्या है, और। कॉम्प्लीमेंट ऐसे या ऐसे, ये क्या है, नॉट, याद है, कोई दिक्कत नहीं। चलते हैं आगे, यहाँ तक ये आया। हमको ए प्लस बी करना था, हमको याद आया भैया डी मॉर्गन्स, तो हम लोगों ने यहाँ पे नॉट लगाया, तो डैश लिया हम लोगों ने, तो ए ए डैश, अभी तुरंत मैंने आप लोगों को बताया था, और के बदले में एंड, एंड के बदले में और, देखो दो बातें होती हैं, एंड के बदले में और, और के बदले में एंड। तो यहाँ पे क्या है, डैश क्या बताया, एंड, एंड के बदले में क्या होगा, और प्लस और बी डैश बी डैश, तो क्या हो गया, ए प्लस बी। आया कि नहीं आया? समझ में आया, समझ में आया, समझ में आया, ठीक है। यहाँ पे मैं थोड़ा आपको कंफ्यूज कर रहा हूँ डॉट और प्लस में, एंड और और में। अगर आप नए हैं तो आप इस चीज को पकड़ेंगे और आपको आज के बाद हमेशा याद रहेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। ए बी हम लोग को यूज करके बनाना है नॉर, क्या बनाना है और, ठीक है। तो ए बी लिया, यहाँ पर मेरा रिजल्ट क्या आया, ए प्लस बी का डैश, ठीक है। इसको हम लोग को एक और कॉम्प्लीमेंट अगर यहाँ पे ले लेते हैं तो ए प्लस बी हो जाएगा। तो सिंपली हम लोगों ने एक और नॉट लगा दिया और उसके बाद मेरा ये रिजल्ट आ गया, ठीक है। मैंने आपको बहुत ही अच्छे से समझाया, एक बार ध्यान से देखेंगे आपको समझ में आएगा। मैंने आपको कंफ्यूज भी करने की कोशिश की, उसके बाद सही बताया ताकि आप आज के बाद इस चीज़ को याद रखो। जब हम लोग भी थे थोड़ा थोड़ा कभी कंफ्यूजन होता था, पर अगर आपको अच्छे से बताया जाए तो आप हमेशा याद रखोगे आप, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, आगे चलें। ऑलराइट, अब कोई बोलेंगे सर यहाँ पे क्यों इतना दिमाग लगा रहे हो सर, आगे बढ़ो आगे बढ़ो। देखो यहाँ पे अगर हम लोग ज़्यादा टाइम दे रहे हैं तो हम लोग आगे जो भी पढ़ेंगे वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, हलो हलवा। क्या हो जाएगा भैया, हलवा हो जाएगा। होगा कि नहीं? जो कंफ्यूजन यहाँ है अगर वो दूर हो गया तो वो चीज़ें हलवा होंगी कि नहीं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखो हम लोग को जॉर गेट बनाना है यूजिंग द नैंड गेट. क्या बनाना है, जॉर गेट बनाना है यूजिंग द नैंड गेट. तो कैसे बनाओगे, सिंपल है। ये देखो इसका डायग्राम है। यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट रखो कि यहाँ पे देखो एक दो तीन चार, हम लोग को कितना चार नैंड गेट यूज करना पड़ा बनाने के लिए क्या जॉर। ये एग्जामिनेशन में आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। क्या मैं इसके ट्रूथ टेबल को भी समझाऊं? चलो आपके लिए होमवर्क रहा, आप इसको ध्यान से देखोगे। मैं बताता हूं कैसे। एक्सक्लूसिव और में क्या होता था, जब मेरा सेम इनपुट होता था मेरा आउटपुट क्या आ जाता था, फॉल्स हो जाता था। मतलब क्या, अगर जीरो जीरो होता था तो मेरा आउटपुट जीरो होता था, वन वन भी होता था मेरा आउटपुट जीरो ही होता था, अदरवाइज क्या होता था, ट्रू होता था। ये है मेरा जॉर। आपको बनाना है यूजिंग द नैंड, ठीक है। कैसे बनाओगे, ये मेरा क्या हो गया, मैंने आपको एक सर्किट बना के दिया है। आप इस पे क्या करोगे, एक एक करके अपना इनपुट डालोगे। चलो एक बताता हूँ, बताऊं, चलो यहाँ पे हम लोगों ने दिया जीरो, यहाँ पर दिया जीरो, ये मेरा जीरो यहाँ पे आया, जीरो जीरो का एंड हम लोग किए, एंड किए तो जीरो जीरो का जीरो आएगा, पर मेरा यहाँ पे आ गया क्या वन, यहाँ तो चला गया वन, यहाँ पर अभी भी क्या आ रहा है जीरो, यहाँ पे क्या आ रहा है अभी भी जीरो, यहाँ पे क्या चला गया वन। अब देखो इस नैंड को यूज करते हैं, जीरो और वन मेरा और, अ, एंड रहता तो मेरा जीरो आता, पर मेरा नॉट हो गया क्या आ जाएगा वन आ जाएगा। यहाँ पे आ रहा है वन, यहाँ पर भी मेरा आ जाएगा वन। अगर वन वन कर रहे हैं तो मेरा एंड में क्या आता है वन, पर यहाँ पे नॉट लगा हुआ है तो इसका उल्टा क्या है जीरो, तो मेरा क्यू इक्वल टू क्या आ गया जीरो। तो देखो मेरा अगर जीरो जीरो था तो मेरा आउटपुट भी क्या आ जा रहा है जीरो, किसमें जॉर में, यूजिंग the NAND gate. समझ में आया? आप इसको अपने से एक बार करोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ गया। आगे चले, अब देखो using nor use, using nor करके क्या करना है, जॉर बनाना है। देखो ये आपका डायग्राम है, आप सेम ही कर लोगे, ठीक है। आगे चलते हैं। अब चलो आपको ये सब बातें समझ में आई होंगी, सिंपल सी बातें थी, इंपॉर्टेंट थी, इसलिए मैंने आपको इतना टाइम दिया इस पे, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए क्या है, समझने की कोशिश करते हैं। क्या बोलता है, which one of the following expression does not represent exclusive nor of X and Y. क्या बोल रहा है, exclusive nor of X and Y. अगर एक्सक्लूसिव और की बात करें एक्स वाई तो आप कैसे लिखोगे, ऐसे लिखोगे। आपका क्या होता है expression, X dash Y plus X Y dash. अगर एक्स नॉर करोगे, एक्सक्लूसिव नॉर करोगे तो आपका यही एक्सप्रेशन क्या बन जाता था, X Y plus X dash Y dash बनता था कि नहीं बनता था। तो यहाँ पे हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, not represent. इनमें से ऐसा कौन सा है जो कि nor of X Y represent नहीं कर रहा है, ठीक है, कौन सा है बताएँ। देखो आंसर है डी। कैसे, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर एक्स डैश यहाँ पे लगा हुआ है वाई डैश, ठीक है, अगर इसका हम लोग क्या करते हैं एक्सक्लूसिव और लेते हैं पहले, ठीक है, तो मेरा एक्स डैश क्या आ जाएगा वाई प्लस, अगर वाई पे डैश लेते हैं Y in sorry Y dash को रहने देते हैं तो एक्स, मेरा ये होगा एक्सप्रेशन, ठीक है। तो ये मेरा एक्सक्लूसिव और का है एक्सप्रेशन, ठीक है, नॉर का नहीं है। समझ में आया? चलो एक और मैं बताता हूँ। अगर सी, सी का ले लेते हैं ऑप्शन, थ्रू ऑप्शन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये तो मेरा सरासर है, अ, एक्सक्लूसिव नॉर, ये तो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया। चलो इसको अगर हम एक्सक्लूसिव और पहले ले लेते हैं, X Y dash plus X dash Y dash, तो अगर इसका नॉर लेते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, पहले दोनों टर्म पे एक्स वाई और पहले दोनों टर्म पर एक्स वाई, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, आ, मतलब क्या होगा, हाँ ठीक है, चलो ठीक है, ठीक है। तो मेरा आंसर क्या होगा, डी। बाकी ये तीनों आप क्या करोगे, करोगे तो आपका ये नॉर ही आएगा, ये आपका नॉर नहीं आएगा। कैसे नहीं आएगा, मैंने आपको करके दिखाया, ठीक है। अपने से करोगे तो आपको खुद भी बेहतर समझ में आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे चले, ऑलराइट। देखो मैं यहाँ पे कुछ करने की कोशिश कर रहा था, मैंने आपको समझाया, आपको समझ में आ गया, गेट लेवल का क्वेश्चन है, इसलिए मैंने क्या बताया था आपको कि मैं आपको एक हायर लेवल पे ले जाऊँगा ताकि आपके एग्जामिनेशन छोटे मोटे क्वेश्चन तो ऐसे ही सॉल्व हो पाए। देखो अगर आपसे आपके एग्जामिनेशन में TGT computer science का जो भी टीचर्स एग्जामिनेशन है उसमें क्या पूछ लेगा कि बताओ एक्स नॉर का कौन सा एक्सप्रेशन है, तो आप लोग उसको ईजिली कर ले जाओगे, ठीक है। आगे चलते हैं। देखो ये मेरा एक ट्रूथ टेबल दिया हुआ है, क्या है, ट्रूथ टेबल दिया हुआ है। तो बता रहा है इस ट्रूथ टेबल से बताओ कि one which on which one of the following is the correct expression for this truth table. तो क्या है पहले समझने की कोशिश करते हैं। अगर मेरा जीरो जीरो है तो मेरा आंसर जीरो आ रहा है, जीरो वन है तो मेरा आंसर जीरो आ रहा है, वन जीरो है तो मेरा आंसर वन आ रहा है, वन वन है तो मेरा आंसर वन आ रहा है। देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, समझने की कोशिश करते हैं क्या हो रहा है। यहाँ पे जीरो जीरो कर रहे हैं तो जीरो आ रहा है, जीरो वन कर रहे हैं तो जीरो आ रहा है, वन जीरो कर रहे हैं तो वन आ रहा है, वन वन कर रहे हैं तो वन आ रहा है। तो देखो तो मेरा जो भी एक्स था वही मेरा आंसर आ जा रहा है, जो भी मेरा एक्स था वही मेरा आंसर आ जा रहा है, जो भी एक्स था वही आंसर आ रहा है, जो भी एक्स था वही आंसर आ जा रहा है। तो मतलब एफ एक्स वाई का मेरा एक्सप्रेशन एक्स है, मेरा आंसर करेक्ट क्या है, ए। समझ में आया? आगे चलते हैं। अब देखो थोड़ा सा डिमॉर्गन्स थ्योरम समझ लो। De Morgan theorem is very important in dealing with NOR and NAND gate, ठीक है। मैंने आपको इससे पहले भी डिमॉर्गन्स के बारे में बताया, फिर यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। डिमॉर्गन्स के दो थ्योरम होते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे और भी सारी चीजें, ठीक है। चलो ये देखो मेरा एक्स वाई जेड है और, और को इन्वर्ट कर रहे हैं, तो एक्स अगर समझो मेरा और है तो मेरा और में क्या होगा, x plus y plus z, इसको इन्वर्ट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, डैश। वहीं पे and x dash y dash z, तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, देखो यहाँ को अगर हम लोग करें तो ये मेरा एक्स डैश डिमॉर्गन्स, देखो मैंने क्या बताया था कि हर एक और को करो एंड में, ठीक है, कर लिया। उसके बाद हर एक टर्म में करो complement x dash y dash z, तो क्या मेरा यही नहीं है, है ना। तो इसी का अगर हम लोग करेंगे एक्सपेंडेड फॉर्म तो ये आएगा, अगर इसका शॉर्ट फॉर्म करेंगे तो इधर वाला आएगा, ठीक है। समझ में आया होगा ये सब बातें। आगे चलें, आसान सी बातें हैं।
अब चलो डी मॉर्गन्स के असली थ्योरम में चलते हैं डिटेल फॉर्म में, ठीक है। थ्योरम वन क्या कहता है, अगर A dash B A dot B है, मतलब ए एंड बी है और उसका कॉम्प्लीमेंट ले रहे हैं, तो एंड को बदलेंगे और में, और मेरा हर एक टर्म का क्या आ जाएगा, कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, ठीक है। समझ में आया होगा। ये देखो इसका ट्रूथ टेबल है, एक मैं आपको लाइन समझाता हूँ। अगर मेरा ए बी है, अगर ए बी का एंड करते तो मेरा जीरो आता, पर आ रहा है वन क्योंकि हम लोग इसका कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ए डैश कर रहे हैं। तो देखो यहाँ तक मेरा आंसर यह आया, ठीक है, ये आया। क्या इसका भी answer L H S equal to R H R H S आएगा? देखते हैं। मेरा जीरो था, जीरो का कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो वन, जीरो था, zero complement one, one one का अगर हम लोग और लेते हैं तो मेरा आंसर वन ही आएगा। तो क्या A B complement A dash plus B dash के कॉम्प्लीमेंट के इक्वल है कि नहीं है? तो मेरा L H S equal to R H S है। तो मेरा ये थ्योरम बिल्कुल ही सही है, ठीक है। चलते हैं आगे। अब देखो थ्योरम टू क्या है, उसका उल्टा है थ्योरम। अगर मेरे पास ए प्लस बी मतलब ए और बी का कॉम्प्लीमेंट है, तो हम लोग पहले तो क्या और को बदलेंगे एंड में और इसका ले लेंगे कॉम्प्लीमेंट, सिंपल, ठीक है। और नॉर को हम लोग बबल्ड एंड भी बोलते हैं और यहाँ पर नैंड को हम लोग बबल्ड और भी बोलते हैं। इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन में ये पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। चलो इसका भी एक लाइन सबसे लास्ट वाला मैं आपको समझाता हूँ। ए बी है, ए बी का और लेते तो वन आता, पर इसका कॉम्प्लीमेंट लिए तो मेरा आंसर जीरो आया। तो हम लोग देखते हैं क्या मेरा L H S R H S के इक्वल है कि नहीं है, ठीक है। तो मेरा यहाँ पे वन का जीरो आ जाएगा कॉम्प्लीमेंट, वन का जीरो आ जाएगा। और इसका अगर हम लोग नैंड, क्या इसका नैंड, नो नो एंड लेंगे तो मेरा आंसर जीरो ही आएगा। तो यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, मतलब L H S equal to R H S है। तो मेरा ये भी थ्योरम एकदम बिल्कुल सही है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट दो थ्योरम बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपसे जब मन तब जहीं मन तहीं कभी भी कहीं भी पूछ लिया जा सकता है। ऑलराइट, आगे चलते हैं। अब ये देखो मैंने बताया ना आपको, यहाँ पर मैं आपको हायर लेवल पे लेके चलता हूँ, इसीलिए क्वेश्चन थोड़े हायर लेवल पे हैं, आप इससे छोटा वाला क्वेश्चन बहुत ही आसानी से कर ले जाओगे। ये भी एक गेट का क्वेश्चन मैं आपको करके आपके एग्जामिनेशन पॉइंट्स पॉइंट से रिलेवेंट है, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे इसको इंक्लूड किया है। सो सिंपल it is, ठीक है। यहाँ पे मेरा एक सर्किट दिया हुआ है, तो बताता है कि सर्किट का आउटपुट एफ निकालो और बताओ कौन सा सही है, क्या कौन सा सही है। तो क्या करोगे बताओ, क्या करोगे? देखो यहाँ पे वाई डैश का कॉम्प्लीमेंट जाएगा वाई डैश, यहाँ पे एक्स है, तो यहाँ पर समझो यहाँ पे मैं देता हूँ वन, यहाँ पर देता हूँ टू और यहाँ पर देता हूँ टू। वन की बात करते हैं तो वन में मेरा एक्स और वाई डैश का क्या हुआ, पहले तो एंड हुआ और इसका भी एक कॉम्प्लीमेंट निकल गया।
फिर दो नंबर पे क्या हो रहा है कि मेरा z जा रहा है और y जा रहा है, तो यहाँ पे y डॉट z का कॉम्प्लीमेंट ले लो, ठीक है। और थर्ड में क्या हो रहा है कि मेरा वन और टू का जो रिजल्ट आया उसका फिर हम एंड करके नैंड गेट में लगा रहे हैं, तो बता रहा है कि one of which of the which one of the following is true. तो देखते हैं, पहला हो जाएगा मेरा x डैश, ठीक है, प्लस वाई, सेकेंड का हो जाएगा मेरा डिमॉर्गन्स यूज कर रहे हैं याद रखना, y dash plus z dash. अगर x डैश प्लस वाई, फिर इसको हम लोग ये कर लेते हैं एंड, ठीक है, और इसका ले लेते हैं हम लोग कॉम्प्लीमेंट। पहले तो एंड का हो जाएगा यहाँ पे, इसमें अगर लगाएंगे तो ये हो जाएगा x dot y dash plus बीच वाला का प्लस इसका, और इसमें y इंटू जेड, ठीक है। तो देखो मेरा जो रिजल्ट एफ आ रहा है वो हर एक चीज़ पे डिपेंड कर रहा है, एक्स वाई जेड तीनों पे डिपेंड कर रहा है। तो इसका क्या मतलब है, none of X Y Z is redundant, मतलब कोई भी रिडंडेंट नहीं है, सबका यूज हो रहा है। तो इसलिए मेरा करेक्ट आंसर क्या है, डी है। समझ में आया होगा। ऑलराइट, आप इसको अपने से करेंगे ध्यान से। देखो ये सब चीज़ें आपको बेसिक बताया जा सकता है, पर आप कितना क्वेश्चन सॉल्व करते हो ये आप पे डिपेंड करता है, तभी आपके थोड़े बहुत जो कंफ्यूजन है वो खत्म होंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, तो आगे हम लोग अपना क्लास यहीं तक रखते हैं। थोड़ा ये क्लास अच्छा है, आप इस क्लास को दोबारा देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, और इसके पिछले क्लास को भी आपको बहुत ही बेहतर तरीके से समझ में आएगा। डिमॉर्गन्स पढ़ा हम लोगों ने, अब इसके बाद हम लोग अलजेब्रिक आइडेंटिटीज पढ़ेंगे, जहाँ से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को मिनिमाइज करने की कोशिश करते हैं। Alright, thank you so much for watching video. अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, आपके लिए बहुत ही मेहनत कर रहे हैं, प्लीज़ अप्रिसिएट कीजिए। और पीडीएफ चाहिए तो please join the Telegram channel, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। Thank you so much for watching this video, bye bye, take care, फिर मिलते हैं। ऑलराइट, ठीक है, बाय।